हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम करता हूं मैं आप सभी का आज की एक दमदार लेसन में, जो कि है Determinants. बच्चों, Determinant काफ़ी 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 इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपकी एग्ज़ाम की दृष्टि से। मैं आपको बता दूं, Determinant से बहुत इजी सवाल पूछे जाते हैं। बच्चों, इस video लेक्चर में हम माइनर्स को, फैक्टर्स को हम बहुत अच्छे से समझेंगे, as well as we will study the inverse of a matrix. जैसे कि आप सब जानते हो, Matrix Inverse की रो ट्रांसफॉर्मेशन और कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन मेथड सिलेबस में अभी नहीं है, तो हम सिर्फ एडजॉइंट मेथड देखेंगे। This is introduction about me. This is me Akash Mandhan. I am educator on Unacademy for class 11th and 12th CBSE। 6 लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं मेरा यूट्यूब पे, और आप इस कोड को ज़रूर यूज़ करें to unlock all the live classes on Unacademy. बच्चों, जो पहला क्वेश्चन है हमारे सामने वो है write minor and cofactor of the element of the following determinant. तो चलिए हम पहले बेसिक बेसिक देख लेते हैं माइनर और कोफैक्टर क्या होता है। लेट्स से एक Determinant है, this is determinant 1 2 3 4। When you cross multiply them, so ये जाएगा 4 1 ज़ा 4, 3 2 ज़ा, और इन बिटवीन माइनस। गाइस, जो आंसर मिलता है इसको बोलते हैं हम Determinant वैल्यू। ठीक है, ये Determinant वैल्यू आपको पता है। अब बात करते हैं माइनर्स की। जस्ट अ मोमेंट, माइनर, हम्म, तो गाइस माइनर क्या होता है, आइए उसको समझते हैं। लेट्स से आपको एक matrices दे रखा है 1 2 3 4, एक Matrix दे रखा है 1 2 3 4। ओके, आपको उन्होंने कहा है फाइंड माइनर्स, तो उसके पहले जानना पड़ेगा कि माइनर्स क्या होते हैं। Minor is M I J, minor is what? M I J, where delete D E L E T E, delete ith row and jth column. ठीक है, तो लेट्स से हमको यहाँ पे ढूंढना है एम वन वन, तो फर्स्ट रो को डिलीट कर दो, फर्स्ट कॉलम को डिलीट कर दो, what you left with M one one. जैसे कि आप सब जानते हो, let's say you write A I J, right, तो पहला वाला एलिमेंट रो को डिनोट करता है, दूसरा वाला कॉलम को। Let's say you need M one two, तब क्या होगा बच्चा party, first row second column, left with three. M two one भी निकाल सकते हो, two row first column, we are left with two. So minor मतलब क्या, delete row and column. Please have a note of it, फिर और आगे बढ़ते हैं। जस्ट इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर और आगे बढ़ते हैं। चलिए अब सवाल की ओर बढ़ते हैं। Find the minor and cofactor of elements of following determinant. So सबसे पहले हम फर्स्ट को सॉल्व करते हैं। आएगा M one one, M one two, M two one, M two two. First row delete, first column delete, we are left with three. One two, two one, two two, बस माइनर मिल गया, और क्या। Please have a note of it, ठीक है। माइनर आई होप आपको क्लियर हो गया, ठीक है। माइनर आप लिख लीजिए, फिर हम कोफैक्टर्स जानते हैं क्या होता है, इसकी भी एक डेफिनेशन होती है। तो पहले हम माइनर्स ही निकाल लेते हैं। सेकंड के माइनर्स क्या आएंगे, M one one, M one two, M two one, M two two. M one one क्या आएगा, first row delete, first column delete, we are left with D.
इसके बाद यहाँ पे क्या आएगा देखो, one two with B, two one C, two two A. So guys आपने देखा काफ़ी सिंपल था। Please have a note of it, it was all about minors. जल्दी से लिख लीजिए फिर और आगे बढ़ते हैं। चलिए किड्स हम को फैक्टर्स की डेफिनेशन को देख लेते हैं। आइए हम स्टडी करते हैं को फैक्टर्स। सो बच्चों को फैक्टर क्या होता है? Let me tell you what is cofactors. Cofactors की डेफिनेशन है A I J is equals to M minus one raise to I plus J M I J. So this is a definition of cofactors. A I J is equals to minus one raised to I plus A M I J. So, cofactor की डेफिनेशन है, प्लीज़ एक बारी चार से पांच बार लिख लीजिए। यस डियर स्टूडेंट, मैं सही कह रहा हूँ, चार से पांच बार ही लिख लो ताकि आपको याद हो जाए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जल्दी से लिख लो, फिर इसमें लर्न कराने की टेक्निक भी बता दूंगा, सॉल्व करते करते अपने आप लर्न हो जाएगा, ठीक है। सो, चलो मैं क्वेश्चन पे ही बढ़ता हूँ आगे। This is our question. यहाँ पे को फैक्टर्स भी ढूंढने थे अपने को। सो गाइज इसमें को फैक्टर ढूंढने का मैंने फॉर्मूला बता था, A I J is equals to minus one raise to I plus J M I J, ठीक है। So let's say if I write A one one, so how to get A one one? It is minus one raise to one plus one M one one, right? So how to get A one two? This is minus 1 raised to 1 plus 2 तो यहाँ पे आ जाएगा plus one, M one one किधर आएगा three, final answer is three. So it's nothing but देखो फॉर्मूला लगाओ आंसर पाओ, और कुछ है ही नहीं। Negative one, M one two two, सही है क्या? Minus one raise to one plus two three है, ठीक है। First row second column zero, final answer is zero. So guys दो वैल्यू लिखी है, इतना नोट डाउन कर लो फिर आगे बढ़ते हैं। इतना लिख लो फिर आगे बढ़ते हैं। सो गाइज आपने लिख लिया वन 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 टू, और आगे बढ़ते हैं अभी। सो, चलिए नेक्स्ट पेज पे ही चलते हैं। सो गाइज नेक्स्ट वैल्यू है A two one A two two, it is nothing but minus one raise to two plus one M two one. A two two is what? Minus one raise to two plus two M two two. This is minus 1. What about 2 1? This is 2. This is 1. नहीं गलत है. This is 2 and this is 1. Minus 4. 4. This is plus 1. What about M22? Second row, second column, so 2. So बस फर्स्ट सॉल्व कर दिया है मैंने। Please have a note of it, फिर और आगे बढ़ते हैं। जल्दी से एक बार लिख लीजिए, फिर और आगे बढ़ते हैं।
चलिए गाइज हम और आगे बढ़ते हैं। Let's move to the second question. Uh, let's do it. So there is A11, A12, A21 and then A22. So as you know that it is it is initially minus 1 raised to 1 plus 1 M11. ठीक है, so ultimately ये वैल्यू प्लस वन हो जाएगी, no doubt. M11 is what? D. ठीक है, this is what? Minus 1 raised to 1 plus 2 M12. This is negative. M12 मतलब क्या आ जाएगा? First row second column, और there is answer minus B. 2 1 is what? Minus 1 raised to 2 plus 1 M21. So ultimately it is what? Negative 1, second row and then first column, so minus C. What about A22? This is minus 1 raised to 2 plus 2 and then A. So finally A. Please have a note of it. It is really important from exam perspective. जल्दी से लिख लीजिएगा इस फिर और आगे बढ़ते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी को मैं बता दूं, अनअकैडमी पे आप हमारी LIVE classes को एक्सेस कर सकते हैं by using the coupon code MANDHAN. Dear student, free content हम आपके लिए बहुत सारा प्रोवाइड करते हैं अनअकैडमी पे, आप उसे अनलॉक कर सकते हैं by using the coupon code MANDHN।
ऑल्सो मेरी प्रोफाइल को आप अनअकैडमी पे ज़रूर फॉलो करें। I am educator on Unacademy for class 11th and 12th CBSE। बच्चों, जैसे कि आप सब लोग जानते हो, Unacademy plus subscription is the best platform in India for all the live classes. देखिए बच्चों, इसमें आपको बहुत कुछ प्रोवाइड होता है। जो नया फीचर है वो है आस्क अ डाउट। इस बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। उसके साथ ही मैं आपको प्लस सब्सक्रिप्शन की भी सारी डिटेल्स दे देता हूँ, ठीक है। What is the plus subscription? Guys, Unacademy Plus subscription is a complete live classes solution along with test series, quiz, doubt session, weekly mock test, subjective test series भी आने वाली हैं जो कि आप जल्द ही देख पाएंगे in the month of Jan. Also ask a doubt feature भी है। इसमें बच्चों आपने क्वेश्चन को क्रॉप कर सकते हैं, just crop a single question, ठीक है, और उसकी आप फोटो भेज दीजिए, you will get a video solution. बच्चों, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी हम आपके लिए लॉन्च कर चुके हैं। This is a complete hand holding solution for all the student those who need personal attention. इसमें आपको देखिए पर्सनल मेंटोर मिल जाएगा, लाइव डाउट सॉल्विंग मिल जाएगी, वीकली रिपोर्ट्स, प्लस के सारे बेनिफिट्स तो आते हैं, वो तो क्लियर ही है। Study planner is the extra feature, ठीक है। साथ ही साथ आपको पेरेंट्स कनेक्ट भी मिलेगा, जिसमें आपके पेरेंट्स के साथ डिस्कशन होगा, ठीक है, और आपके कोई भी कंसर्न है उसे हम एड्रेस करेंगे, ठीक है। पर्सनल मेंटर भी आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे जिससे आप वन टू वन इंटरेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। बच्चों, एक और चीज़ मैं बता दूं, अनअकैडमी असेंड फिर से हमने अरेंज किया है आपके लिए in the month of January. The link is in the description, जरूर अपीयर करिए ताकि आप स्कॉलरशिप में पार्टिसिपेट कर सकें। बच्चों, कॉस्ट देखते हैं। So this is the class 11 plus subscription. If you see the 12 month fee, it is around 13,500. अगर आप इस कूपन कोड को यूज करते हैं which is MANDHAN, straight forward you will get 10% discount. Similarly अगर आप आइकॉनिक देखते हैं 12 month subscription, so it is around 25,500. देखिए, you have to choose according to your need. Iconic subscription उन बच्चों के लिए है जिनको एडिशनल फीचर चाहिए, मेंटोरशिप चाहिए, स्टडी प्लानर चाहिए। And if you just need plus subscription, that means उसमें आपकी LIVE CLASSES आ गई, टेस्ट सीरीज आ गई, डाउट सॉल्विंग आ गया, so just go for plus subscription, ठीक है। अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग आप चूज कर सकते हैं। सी, Class 12 का प्लस सब्सक्रिप्शन आपके सामने है। As you know that time is limited, you can opt for 6 month subscription. 9000 fee है। Straight forward use the coupon code MANDHN, you will get additional 10% discount, ठीक है बच्चों। और भी आपके कोई भी डाउट है तो let me know in the comment section.
मैं आप सभी को बता दूं, बहुत सारे बच्चों का अभी तक हमारे गाइडेंस से फ़ायदा हुआ है। अब आपकी बारी है, डेफिनेटली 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 आप अनअकैडमी प्लस पे एनरोल करिए ताकि आपकी स्टडी इंप्रूव हो सके। And as you know that cost अगर आप देखते हो, सो Class 12 के प्लस सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट है 6 मंथ की 9000, which is very much reasonable. As you know that offline classes का जो फी है इट इज़ अराउंड 20,000, ठीक है, वन सब्जेक्ट, और 3 सब्जेक्ट्स 60,000। मेट्रोज की बात करते हैं, नॉन मेट्रो सिटी रही तो 10,000 इंटू 4 सब्जेक्ट्स अगर आप करते हो 40,000, ठीक है। यहाँ पे आपको मिल रहा है physics, chemistry, maths, bio, English, तो सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी हो रही है। So guys do enroll now and I hope आप सभी लाइफ में बहुत प्रोग्रेस करें। साथ ही साथ बच्चों, आने वाले जो इवेंट है आप इसके लिए भी तैयार रहिए। Unacademy Ascend, this is the best event for you, क्योंकि आप इसमें जीत सकते हैं scholarship. Yes dear student, there is a chance to win scholarship. Also there is a date as well, the link is in the description, जिसमें हमने डेट्स बता रखी है। सिक्स टू ट्वेल्थ के बच्चे इसमें एनरोल कर सकते हैं। Tell your friends as well to join the Unacademy Ascend scholarship test, ठीक है। Enroll for the All India Championship and stand a chance to win scholarship worth 5 lakh every month. Yes dear student, 5 lakh रुपए तक का स्कॉलरशिप आप जीत सकते हो, ठीक है। टेस्ट की डिटेल्स मैं आपको बता देता हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाइए, ज़रूर एनरोल करिए and it's absolutely free. See you, take care and God bless you all.